So hello everyone, hope all of you doing great. तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं।
एनटीए द्वारा कंडक्ट ICAR एग्ज़ाम की application form और इसमें जो लाइक बहुत सारे स्टूडेंट्स के कन्फ्यूजन आ रहे थे, लगातार मैसेजेज आ रहे थे, या फिर हम बात करें यार आप लोगों के कमेंट्स के, तो यार उन सभी का आपको इस वीडियो में रिप्लाई मिलने वाला है। और इसके साथ साथ हम ICAR की जो लेटेस्ट अपडेट्स है उसके बारे में भी हम यार इस वीडियो में बात कर रहे होंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लास्ट ईयर भी मैंने काफ़ी लाइक अगर मैं बात करूँ यार तो हज़ार हज़ार स्टूडेंट्स की मैंने हेल्प किया था उनके काउंसलिंग में और उनको कॉलेज में एडमिशन लेने में, जो कि आप स्क्रीन पे या फिर आप जाकर यार हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में भी चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको प्लेलिस्ट में सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो गाइस देखो क्या ये होता है ICAR का एग्ज़ाम। देखो सबसे पहले मैं बता दूं उन स्टूडेंट्स को जो स्टूडेंट्स अभी फर्स्ट टाइम ICAR का एग्ज़ाम दे रहे हैं या फिर उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो लाइक एनटीए जो है बेसिकली ICAR का एग्ज़ाम अभी दो साल पहले से ही स्टार्ट किया है कराना, जो कि इससे पहले जो ICAR का एग्ज़ाम है वो खुद ही ICAR कंडक्ट कराता था। अब देखो ICAR एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम होता है जिसमें लगभग दो लाख के अप्रॉक्स यहाँ पे स्टूडेंट पार्टिसिपेट करते हैं ug पीजी को मिलाकर। अगर हम यहाँ पे बात करें टोटल जो सीट्स होती हैं यार ug में यहाँ पे जो टोटल सीट्स हैं वो हैं लगभग आपकी अट्ठाईस सौ के करीब, थोड़ी सी ऊपर नीचे वेरी कर सकती है। अगर हम बात करें पीजी में तो लगभग पंद्रह सौ के आसपास सीटें हैं। एग्जैक्ट देखो डाटा इसमें मुझे याद नहीं है, बट यहाँ पे जो डाटा है वो यही है लगभग, ठीक है। अब बात करते हैं ICAR की application form, जो भी लास्ट ईयर का ट्रेंड होता है एनटीए बेसिकली जब neet की application form को रिलीज़ कर देती है उसके बाद ही यहाँ पे ICAR का application form रिलीज़ करती है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स ये बोल रहे हैं कि लाइक अगर आप जाके एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेकआउट करोगे, यहाँ पे आपको एक्टिव एग्जामिनेशंस में जाकर आप देखोगे जहाँ पे एनटीए अपनी हर डाटा को रिलीज़ करती है ऑफिशियली। एंड यहाँ पे लाइक आपका जो एग्ज़ाम डेट होता है, application form कब आती है, आपका एडमिट कार्ड कब आएगा, आप कब वहाँ जाकर अपना जो करेक्शन है वो कर सकते हो, तो ऑफिशियली ये मेंशन किया होता है। लेकिन अभी तक एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पे ICAR के रिगार्डिंग कुछ भी वहाँ पे अपडेट नहीं किया गया है, यहाँ तक कि neet के रिगार्डिंग भी वहाँ अभी तक अपडेट नहीं किया गया है। अब बात करते हैं कि यहाँ पे आखिर एक्सपेक्टेड, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि भैया आपके अकॉर्डिंग कब तक हमारी जो application form है वो रिलीज हो सकती है, हमारी एग्ज़ाम आखिर कब तक हो सकती है यार। तो देखो जो अभी तक सिचुएशन बन रही है, क्योंकि आपको पता होगा कि अभी तो neet का ही नहीं आया है, neet ug का रिलीज होने के बाद नोटिफिकेशन, उसके बाद ICAR का आता है। तो एक्सपेक्टेड अगर मैं बात करूं तो आपका जुलाई के सेकेंड वीक तक अभी मिनिमम मिनिमम टाइम तो लग ही जाएगा, उसके पहले या फिर आ सकता है, नो नो डाउट। बट जो अभी तक यार सिचुएशन चल रही है, या फिर हम बात करें एनटीए के जो वहाँ पे जब आप कॉल करते हो neet के रिगार्डिंग, तो वो यही बता रहे हैं कि इस मंथ के लास्ट तक neet ug की या फिर जुलाई के फर्स्ट वीक तक application form NEET UG की रिलीज़ कर दिया जाएगा। उसके बाद ही तो ICAR का एग्ज़ाम आए, जो आपका application form है वो रिलीज़ किया जाएगा। अब बात करते हैं, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको प्रॉब्लम होती है यार, बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उसके लिए आप हमारा Telegrarm ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर आपको सिंपली Students Buzz सर्च करना है। वहाँ पे इस समय 1100 प्लस मेंबर्स अवेलेबल हैं, तो वहाँ पे आप ज्वाइन करके अपने क्वेश्चन या फिर जो भी क्वेरीज हो वहाँ पे कर सकते हो। वहाँ पे आपको मटेरियल भी मिल जाएगा, लाइक प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स वगैरह। अगर आपको कोई बुक्स लेना हो तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, वहाँ से आप जाकर ले सकते हो अमेजॉन से। बाकी अगर एक्सपेक्टेड डेट की बात करूँ यार, तो वो आपका सितंबर के सेकेंड या फिर थर्ड वीक तक जा सकता है। जब देखो यार ये एक्सपेक्टेड डेट है, लेकिन जो आप लोग बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे तो उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया है।
एंड आपके कोई क्वेश्चन क्वेरीज हैं यार तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार, तब तक के लिए please take care of yourself and description box को चेकआउट कर लेना, बुक्स के लिए मैंने वहाँ पर लिंक डाल रखा है। So all the best.